हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से लेकर सिक्स नवंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और इस वीडियो में Aries, Taurus, Gemini, Cancer यानी कि मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे और डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें, तो देखिए Tarot reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Aries आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं अवेकनिंग एंड सॉलिट्यूड। और देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं पॉज लेने की बात करते हैं, कहीं चीज़ों से विड्रॉ करने की बात करते हैं, पैसिव एनर्जीज की बात करते हैं, इंट्रोस्पेक्टिव मूड में रहने की बात करते हैं। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में होता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे देखिए आप एक्टिवली चीज़ों में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, कहीं आप डिफरेंट you know perception से या फिर एक अलग नज़रिए से चीज़ों को देखना चाह रहे हैं या फिर डील कर रहे हैं, और आप कुछ you know compromises adjustments भी करते हुए दिख रहे हैं। आप थोड़ा सा एक अकेलापन किसी चीज़ को लेकर महसूस कर रहे हैं या फिर आप एक अकेलापन चाह रहे हैं, किसी चीज़ को लेकर डीप थिंकिंग में रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ Aries के लिए लिटरली हो सकता है कि किसी चीज़ से रिलेटेड आप रिसर्च कर रहे हैं। जैसे होता है ना कि हम अच्छे से उस चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं आगे बढ़ने से पहले, एक्शन इनिशिएटिव्स लेने से पहले। तो देखिए कुछ ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और कहीं कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप किसी सिचुएशन में स्टक महसूस कर रहे हैं जहाँ पे बहुत कुछ करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं। एक you know compromises adjustments भी आप करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए इस कार्ड में अवेकनिंग लिखा हुआ है, तो कहीं किसी चीज़ को लेकर एक रियलाइजेशन, किसी चीज़ को लेकर एक जागरूकता भी कुछ Aries के लिए इस week specifically you know professional front से रिलेटेड रहती हुई दिख रही है। और अब देखते हैं Aries कि आपके पर्सनल फ्रंट में क्या हो रहा है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए renewal and rejoice in celebration के कार्ड्स हैं। और देखिए रीन्यूअल बहुत ही क्लियरली किसी चीज़ के रीन्यू होने की, यानी कि नए सिरे के होने की, नए सिरे से चाहने की बात करता है। ये अगेन सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए नई डायरेक्शन हो सकती है, नई बिगनिंग हो सकती है, या फिर से मैं कहूँगी कुछ भी नया हो सकता है जो आप करना चाह रहे हैं या फिर हो रहा है। एंड इन द प्रोसेस कहीं आप थोड़ा सा पीछे मुड़ के अपने माइंड में चीज़ों का एनालिसिस कर रहे हैं कि क्या आपने पीछे किया जिससे कि आपको फ़ायदा हुआ, जिससे आपको बेनिफिट हुआ, आपके लिए अच्छा रहा, क्या आपने किया जिससे आपको नुकसान हुआ, आप परेशान हुए। और इन्हीं सब चीज़ों को अपने माइंड में रखते हुए आप you know नई डायरेक्शन अपने लिए चूज़ करना चाह रहे हैं, या फिर कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेना है और इसी के बेसिस पे आप ये डिसीजन, ये चॉइस लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं। और देखिए हो सकता है कि इन्हीं सब चीज़ों का डायरेक्टली इनडायरेक्टली कनेक्शन किसी सेलिब्रेशन, किसी रीयूनियन, किसी गेट टुगेदर से है, यानी कि इन चीज़ों से रिलेटेड एक नई बिगनिंग, एक you know fresh start आप करना चाह रहे हैं, नए तरीके से आप करना चाह रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं है Aries, तो अदरवाइज पर्सनल फ्रंट में कोई सेलिब्रेशन, कोई गेट टुगेदर, कोई रीयूनियन भी रहती हुई दिख रही है, या फिर देखिए जो भी आपके लव्ड वंस हैं आप उनके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं, आप उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग कर रहे हैं। और देखिए ऐसे में हो सकता है कि किसी चीज़ को नए सिरे से शुरू करने का डिस्कशन आप अपने लव्ड वन के लिए कर रहे हो। ये you know कुछ Aries के लिए मुझे दिख रहा है। फिर से मैं कहूँगी कि you know किसी चीज़ को फिर से शुरू करने का एक डिस्कशन आप अपने किसी लव्ड वन या अपने लव्ड वंस, अपने फैमिली मेम्बर से कर रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है कमिंग टुगेदर। तो देखिए बहुत ही क्लियर मैसेज है कि अगर आपके और आपके लव्ड वन के बीच में किसी भी तरीके का अगर गैप आया तो इस वीक आप फोकस करें कि कैसे आप दोनों के बीच में चीज़ें रिजॉल्व हों, कैसे चीज़ें सॉर्ट आउट हों, और देखिए कैसे आप you know इस रिलेशनशिप को बेटर कर सकते हैं। क्योंकि क्योंकि कितनी बारी हम चाह रहे होते हैं कि चीज़ें हमारे और उनके बीच में रिजॉल्व हो जाएं, लेकिन जो हम कह रहे होते हैं, जो हम कर रहे होते हैं अनइंटेंशनली, अननोइंगली, वो और ज़्यादा गैप क्रिएट कर रहा होता है। तो इस चीज़ का ख्याल आप ज़्यादा रखें और जितना आप मिल के लोगों के साथ चीज़ों को करेंगे, जितना एक you know cooperative energies में आप रहेंगे, उतना इस वीक की एनर्जीज को आप बेटर करेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द फर्स्ट हाउस का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of red maroon आपके लिए लकी होंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of wands and patience. और ये कार्ड्स कहते हैं कि सरफेस लेवल पे बहुत you know confidently आप जो भी रिक्वायर्ड है अपने प्रोफेशनल फ्रंट में ग्रोथ और प्रोग्रेस लाने के लिए उसको करते हुए दिख रहे हैं, नेक्स्ट स्टेप्स प्लान कर रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। एंड इन द प्रोसेस हो सकता है किसी का सपोर्ट अवेलेबल हो या फिर किसी के साथ मिल के आप करना चाह रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए आप बहुत जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि एक पेशेंस आप रखते हुए दिख रहे हैं या फिर बहुत सब्र के साथ चीज़ों को करना चाह रहे हैं। किसी न्यूज़, किसी ईमेल, किसी मैसेज का अगर आप वेट कर रहे हैं तो इस वीक आपको मिल सकता है। और ओवरऑल के लिए देखिए अगेन मैं कहूँगी सरफेस लेवल के लिए बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस खुद पे या फिर यूनिवर्स पे या फिर जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं उन पे रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए एक्सपेंशन पे आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं द मून एंड होप. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि पर्सनल फ्रंट में इस वीक थोड़ा सा कंफ्यूजन किसी स्पेसिफिक चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे आप क्लियरली चीज़ों को देख नहीं पा रहे हैं। बहुत ज़्यादा एक you know आपको ऐसे लग रहा है कि पता नहीं क्या होगा, अनप्रिडिक्टेबिलिटी है, आप you know सोच नहीं पा रहे हैं कि ये जो सिचुएशन है ये आगे क्या लेकर आएगी। लेकिन जो भी सरफेस लेवल के लिए हो, डीपर लेवल के लिए होप का कार्ड कहता है कि आप you know in situation में जहाँ पे अगेन कंफ्यूजन है, चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं, क्लैरिटी नहीं है, आप होप, उम्मीद नहीं खो रहे हैं, आप फिर भी you know बहुत होपफुल हो रहे हैं, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। हालांकि देखिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस ऐसी हो सकती हैं जहाँ पे इंसान का नेगेटिव होना बहुत नॉर्मल है। तो देखिए मैं आपको यही कहूँगी जेमिनीज कि जब हम किसी भी चीज़ को लेकर उम्मीद खोते हैं ना, तब एक्चुअली में हम उस चीज़ को खो देते हैं। और जितना भी you know चीज़ें क्लियर ना हो या फिर हमको लगे कि ये पॉसिबल नहीं है, जब तक हम एक होप रखते हैं, जब तक हमारे माइंड में उम्मीद होती है, तब तक उस चीज़ को पाने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो अगर आप ऐसी एनर्जीज़ में हैं, बहुत अच्छी बात है, डेफिनेटली you know आपको सक्सेस मिलेगा, डेफिनेटली आप जो चाहते हैं उसको अचीव कर पाएंगे। अगेन अगर आप होप रखते हैं, आप क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील करते हैं, आप एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखते हैं। और गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सैडनेस एंड आइसोलेशन। तो देखिए एक हो सकता है कि बहुत ग्रेट एनर्जीज ओवरऑल इस वीक के लिए ना रहें, बहुत ज़्यादा एक जिसे मैं कहूँगी कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट ना रहे, यानी कि ये मिसिंग है। तो यहाँ पर देखिए कार्ड्स आपको यही कह रहे हैं कि कैसे आप चीज़ों को एंजॉय कर सकते हैं, कैसे आप एक मोटिवेशन जो भी आप चाहते हैं उसके लिए ला सकते हैं, उस पर आप ज़रूर फोकस करें। क्योंकि देखिए पर्सनल फ्रंट में हमने देखा कि कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रह रहे हैं। हालांकि देखिए प्रोफेशनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, अच्छी चीज़ें आ रही हैं, आपको सपोर्ट, कोऑपरेशन भी लोगों का मिल रहा है। लेकिन पर्सनल फ्रंट में अगेन मैं कहूँगी कि बहुत एक कन्फ्यूजन सा रह रहा है, एक फियर इनसिक्योरिटी भी रह रहा है। तो ऐसे में देखिए अगेन मैं कहूँगी कैसे आप अपने गोल, अपने मकसद के लिए मोटिवेटेड रहते हैं, कैसे आप एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लाते हैं या फिर अपने आप को लो एनर्जी लेवल्स में नहीं जाने देते हैं, उसके ऊपर इस वीक आप ज़रूर फोकस करें। और वैसे भी देखिए ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज़ हैं, ये आपके पूरी लाइफ की रीडिंग नहीं है। ये वीक चला जाएगा, नया वीक नई एनर्जीज़ लेकर आएगा। तो इस वीक में अगर आप थोड़ा सा इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बहुत बेहतर कर पाएंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द फिफ्थ हाउस का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं release and conflict and defeat. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह रहे हैं। और देखिए इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है जेमिनीज, क्योंकि सबसे पहली बात ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा। और दूसरी बात देखिए वीकली रीडिंग में छोटे मोटी चीज़ें होती हैं, बड़े मसले या फिर बड़ी प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। तो देखिए इन कार्ड्स के हिसाब से पीछे किसी भी चीज़ पे अगर आपने बहुत मेहनत करी, बहुत एफर्ट किया और इस वीक अगर एक पॉजिटिव आउटकम आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो वो आपको मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। एक पॉजिटिव रिजल्ट अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो वो इस वीक मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। जो भी लोग आपके आसपास हैं उनके साथ हो सकता है कि आपके व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है छोटे मोटे आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं, बहस हो रही है। और देखिए कहीं डीपर लेवल के लिए अगर हम देखें तो एक you know हार सी किसी भी चीज़ को लेकर आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफरेंट एरियाज हो सकते हैं जिनको लेकर अगेन मैं कहूँगी एक डिफीट, एक हार आप महसूस कर रहे हैं।
और यहाँ पे मैं आपको ये कहूँगी जेमिनीज कि एट टाइम्स देखिए जेन्युइनली हम किसी चीज़ को लेकर फेल हुए होते हैं और एट टाइम्स इतना होता नहीं है जितना बड़ा हम अपने माइंड में उस चीज़ को बना लेते हैं। तो अगर ऐसा आप पाएँ ज़रूर इस चीज़ को चेक करें, यानी कि अपने आप को क्वेश्चन करें कि वाकई में इतना बड़ा इशू है या फिर आपके माइंड ने बनाया हुआ है। एंड देखिए अगर कोई बड़ा इशू है भी तो ये ज़िंदगी है, ऐसा हो ही नहीं सकता जेमिनीज कि हम सब लोग हमेशा ही you know कामयाबी हासिल करें या हमेशा ही हमारी लाइफ में सिर्फ खुशियाँ हों, ये पॉसिबल ही नहीं है। चाहे वो इंसान दुनिया का सबसे अमीर इंसान हो, चाहे सबसे फेमस इंसान हो, चाहे वो सबसे ज़्यादा स्पिरिचुअल, सबसे ज़्यादा एनलाइटेंड इंसान हो, ज़िंदगी में उतार चढ़ाव तो रहते ही हैं। और देखिए जब हमारी लाइफ में चीज़ें उस हिसाब से नहीं हो रही हैं जिस हिसाब से हम चाह रहे हैं, उस टाइम पे हम चीज़ों को कैसे डील करते हैं, क्या हमारा स्टेट ऑफ माइंड होता है, हम कितने पॉजिटिवली चीज़ों को मैं कहूँगी डील कर पाते हैं, वही डिटरमिन करता है कि हम फ्यूचर में क्या you know अपने लिए मैनिफेस्ट कर रहे हैं या फिर क्या हम फ्यूचर क्रिएट कर रहे हैं। और देखिए रिलीज़ का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि जो चीज़ आपको सर्व नहीं कर रही है, जो चीज़ आपको परेशान कर रही है, उसको जितनी जल्दी आप रिलीज़ करेंगे, जितना ज़्यादा इस वीक आप एक लेटिंग गो वाली एनर्जीज में रहेंगे, यानी कि अगेन जो आपको सर्व नहीं कर रहा है, परेशान कर रहा है, वो कोई जगह हो सकती है, वो कोई थॉट हो सकता है, बिलीफ सिस्टम हो सकता है, इंसान हो सकता है, प्रोजेक्ट हो सकता है, टीम हो सकती है, कोई भी चीज़ हो सकती है, उसको आप रिलीज़ करेंगे, let go करेंगे तो आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट के लिए इस वीक बेटर एनर्जीज लेकर आएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of wands and harmony. तो देखिए दोनों ही बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं, बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक पर्सनल फ्रंट में बहुत ज़बरदस्त एक स्पीड, बहुत ज़बरदस्त एक मूवमेंट रहती हुई दिख रही है। पीछे अगर चीज़ें अटकी हुई थी, रुकी हुई थी, तो इस वीक आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं और इनफैक्ट बहुत सारी चीज़ें एक साथ होती हुई दिख रही हैं। और आप हो सकता है कि इन्हीं चीज़ों के साथ अपनी स्पीड को मैच करना चाह रहे हैं और उतनी ही स्पीड आप नहीं मैच कर पा रहे हैं, या फिर हो सकता है बहुत सारी चीज़ें एक साथ हो रही हैं, इसकी वजह से छोटी-मोटी एक एंजाइटी या फिर थोड़ा बहुत आप परेशान हो सकते हैं। देखिए मैं फिर से कहूँगी कि कुछ भी नेगेटिव नहीं हो रहा है, पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं, पॉजिटिव चीज़ें आ रही हैं, लेकिन क्योंकि बहुत सारी चीज़ें एक साथ आ रही हैं तो मैनेज करने में थोड़ा सा इश्यूज रह सकते हैं। ट्रैवल जो लोग करना चाह रहे हैं उनके लिए कार्ड कहता है कि आप डेफिनेटली you know travel करें। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल कर ही रहे हैं। एंड ब्रॉडली स्पीकिंग अगेन मैं कहूँगी पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें एक साथ हो रही हैं।
और नीचे हार्मनी का कार्ड एक you know peace, सुकून भी महसूस करने की बात करता है। यहाँ पे कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि अगर किसी लव्ड वन के साथ कुछ इशू रहा, कुछ मसला रहा, तो कहीं वो इस वीक सॉल्व हो रहा है, रिजॉल्व हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने किसी लव्ड वन के साथ ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल करना चाह रहे हैं। तो देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए चीज़ें ठीक ठाक बढ़िया रहती हुई दिख रही हैं। प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज रह रहे हैं। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए चैलेंजिंग टाइम्स का कार्ड है। एंड I don't know इस कार्ड को आप लोग कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है उन्होंने अपने आगे शील्ड रखी है और पूरा कवच कुंडल यानी कि you know पहना हुआ है, यानी कि you know अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो ये कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि जो भी इश्यूज रह रहे हैं और ज़्यादा मुझे प्रोफेशनल फ्रंट में दिख रहे हैं, पर्सनल फ्रंट तो ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है, उसमें कैसे आप खुद को प्रोटेक्ट करें उस पर आप ज़्यादा फोकस करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए चिरॉन का कार्ड है और इसके हिसाब से वेडनेसडे का दिन आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंट इस वीक रह सकता है। एंड लकी कलर्स आप लोगों के लिए होंगे all shades of green and yellow. तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं six of swords and authority. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप परेशान हो रहे थे या फिर कुछ भी इश्यूज थे, मसले थे, वो इस वीक एंड हो रहे हैं और एक चैन की सांस सी आप लेते हुए दिख रहे हैं या फिर एक रिलीफ आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और देखिए कहीं एक मूवमेंट, एक शिफ्ट भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है, कुछ चेंजेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ रहे हैं। अगेन देखिए जो चीज़ें परेशान कर रही थी उनको पीछे छोड़ के आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर आप ट्रैवल कर रहे हैं या ट्रैवल रिलेटेड प्लानिंग चल रही है। और एक ट्रांजिशन के फेज़ में भी कुछ कैंसेरियंस रहते हुए दिख रहे हैं जहाँ पे पुरानी कोई चीज़ उन्होंने छोड़ी और नई चीज़ अभी शुरू नहीं करी। तो जो इन बिटवीन का पीरियड होता है ना, उस पीरियड में आप रहते हुए दिख रहे हैं और ये पीरियड कहीं एक सुकून किसी लेवल पे लाता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे देखिए एक एंजाइटी भी हो सकती है कि आगे क्या होगा, you know, क्योंकि आपने अभी तक नई जो चीज़ है उसके पास नहीं पहुँचे हैं या फिर नया एक फेज़ नहीं शुरू हुआ है, एक ट्रांजिटरी अगेन फेज रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन द प्रोसेस देखिए बहुत सिस्टमैटिक तरीके से आप चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं, एक डिसिप्लिन मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं, बहुत you know एक ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। सेल्फ रिस्पेक्ट आपके लिए काफ़ी अहम रह सकती है। कोई अथॉरिटेटिव फिगर या तो आपको सपोर्ट कर रही हैं या फिर you know उनसे आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, ज़्यादा बातचीत हो रही हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई पावर पोजीशन अथॉरिटी भी किसी लेवल पे किसी तरीके से आपको इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में मिल रही है। और अब देखते हैं कैंसेरियंस की पर्सनल फ्रंट में क्या हो रहा है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं queen of wands and movement choice decisions. तो देखिए कहीं मूवमेंट चॉइस डिसीजंस भी मूवमेंट की बात कर रहा है, यानी कि एक शिफ्ट की बात कर रहा है। तो ओवरऑल ही किसी तरीके का एक you know again मैं कहूँगी शिफ्ट रहता हुआ दिख रहा है, चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए इस हिसाब से देखिए ट्रैवल भी या तो रह रही है या फिर आप प्लान कर रहे हैं या फिर उसके बारे में डिस्कशंस बातचीत कर रहे हैं। और बहुत ज़बरदस्त एक एंथुसियाज्म, बहुत ज़बरदस्त एक एक्साइटमेंट पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। आप बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली चीज़ों को डील कर रहे हैं। आप किसी भी चीज़ से डर नहीं रहे हैं, किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं। और देखिए हो सकता है आपको कोई डिसीजंस, कोई चॉइसेस लेने हैं और बहुत बोल्ड डिसीजंस, बहुत बोल्ड चॉइसेस आप लेते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई फीमेल हैं जो ऐसी एनर्जीज़ की हैं जिनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, ज़्यादा बातचीत हो रही है, या फिर उनकी तरफ से बहुत एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एंड गाइडेंस से कैंसेरियंस आप लोगों के लिए लव का कार्ड है। तो ओवरऑल देखिए इस वीक की एनर्जीज कहीं बहुत लविंग केयरिंग वाली रह रही हैं और आप लोगों के लिए मैसेज भी यही है कि जितना आप कंपैशनेटली, जितना आप लविंगली चीज़ों को डील करेंगे, उतना आप इस वीक की एनर्जीज को बेटर करेंगे। यानी कि अगर किसी भी चीज़ को लेकर ईगो हो रहा है आपकी तरफ से या आपके किसी लव्ड वन की तरफ से, तो कोशिश करें जितनी जल्दी वो रिजॉल्व हो जाए उतना बेटर है। जितना आप अपने लव्ड वन को कोऑपरेट करेंगे, सपोर्ट करेंगे, या फिर अगर वो आपको सपोर्ट कर रहे हैं वो सपोर्ट आप अवेल करेंगे, वो सपोर्ट आप लेंगे, उतना ही इस वीक की एनर्जीज़ को आप और बेहतर करेंगे। तो नटशेल में गुस्सा, ईगो, फ्रस्ट्रेशन, इन चीज़ों को आप बिल्कुल भी एनर्जी ना दें। वैसे तो देखिए हमेशा ही हमें इन चीज़ों को एनर्जी नहीं देनी चाहिए, लव और कंपैशन के साथ चीज़ों को डील करना चाहिए, लेकिन इस वीक आप लोगों के लिए स्पेसिफिक मैसेज है कि अपने लव्ड वंस को साथ लेके चलें, अपने क्लोज वंस को साथ लेके चलें और कंपैशनेटली, लविंगली हर चीज़ को डील करें।
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ टर्कोइज या फिर वाइट आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेगा और सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।